एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य है हिमाचल प्रदेश का, जहाँ एक प्लेटफॉर्म जहाँ प्रदेश के हितों के लिए अपनी बात कह सकते हैं। अगर बजट में किसी चीज की अगर कमी रह गई तो आपके पास अपॉर्चुनिटी थी, अवसर था अपनी बात को वहाँ पर कहने का। और यहाँ से तो मुख्यमंत्री चले गए, दिल्ली पहुँच गए, लेकिन दिल्ली में इनके केंद्र के नेताओं ने राजनीति सिर्फ करते हुए उनको जाने से रोक दिया गया। और मैं समझता हूँ इससे प्रदेश का बहुत बड़ा नुकसान होता है। हिमाचल प्रदेश के लिए यह बहुत आवश्यक है आज की तारीख में केंद्र से सौहार्दपूर्ण माहौल बनाए रखे, रिश्ता बनाए रखे और केंद्र से जो भी मदद मिलती है, जिस रूप में मिलती है, जितनी मिलती है, उसको लेना चाहिए। मैं भी पाँच वर्ष तक मुख्यमंत्री रहा हूँ। अगर हिमाचल प्रदेश में अगर विकास के कार्य अगर हम पिछले पाँच वर्षों में हम कर पाए हैं, जिसकी आज गांव-गांव में चर्चा है कि भाजपा के शासन में सड़कें बन रहे थे, पुल बन रहे थे, हॉस्पिटल बन रहे थे, स्कूल के भवन बन रहे थे, कॉलेज बन रही थी, यूनिवर्सिटी बन रही थी, लेकिन पिछले 18-19 महीने से सुक्खू जी जब से मुख्यमंत्री बने हैं, पूर्ण विराम हिमाचल प्रदेश के विकास पर लगा हुआ है। और इसलिए मैं यही कहूँगा कि मुख्यमंत्री जी राजनीति करने के लिए कोई और माध्यम है, कोई और अवसर आपके पास है, काफी है, वहाँ उपयोग कर लें, लेकिन खास तौर से जहाँ हिमाचल प्रदेश के हितों की रक्षा करने की बात है, जहाँ हिमाचल प्रदेश का पक्ष रखने की बात है, ऐसे प्लेटफॉर्म को कभी आपको नहीं छोड़ना चाहिए, उसमें राजनीति नहीं होनी चाहिए। और मुख्यमंत्री वहाँ इस बैठक में उपस्थित होते तो निश्चित रूप से मैं इस बात को कह सकता हूँ, हिमाचल प्रदेश को गंभीरता से सुना भी जाता और बहुत सारी चीजें ऐसी होती जो जिसको केंद्र स्वीकार भी कर लेता। तो मैं समझता हूँ प्रदेश का ये दुर्भाग्य है, प्रदेश को बहुत बड़ी क्षति हुई है। ये राजनीति, हर बात पर राजनीति, ये उचित नहीं है। देश भर में इस तरह की जो राजनीति चली है, नकारात्मक राजनीति, राजनीति का दौर हो गया, चुनाव हो गया, लोकसभा का परिणाम निकल गया, सरकार बन गई, जिनकी सीटें ज्यादा आ गई उनकी सरकार बन गई, यानी एनडीए की सरकार बन गई, मोदी मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए और जितनी सीटें एनडीए की आई है उसमें बहुमत है। अगर बहुमत उनके पास होता तो, तो वो, वो सरकार बनाते। लेकिन जब लोकतंत्र में रह करके आप लोकतंत्र की मर्यादा का पालन नहीं करेंगे, उसमें विश्वास नहीं करेंगे, उस पर भरोसा नहीं करेंगे, उसको सम्मान नहीं देंगे, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और जो राजनीति जिस प्रकार की चल रही है वर्तमान में इंडिया गठबंधन की ओर से, ये देश हित में नहीं है और ना ही प्रदेश हित में है।
हाँ सर, सेंट्रल गवर्नमेंट से 30 करोड़ का बजट जो है बल्क पार्क के लिए आया था से, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट ने रेफर बैक कर दिया है कि हम अपने रिसोर्सेज से इसको बनाएँगे।
मुझे लगता है कि कौन ये अधिकारियों में कौन लोग हैं ऐसे जो आ, या कौन इनके एडवाइजर हैं मुख्यमंत्री के जो इनको गाइड कर रहे हैं। इनको ये जानकारी रहनी चाहिए कि पूरे देश भर में तीन बल्क ड्रग फार्मा पार्क मिले थे और जिसके लिए हिमाचल प्रदेश ने भी बिड किया था और बिड करने के कि हमने इस, इस प्रकार से बिड किया था ताकि ये प्रोजेक्ट हमको मिल सके। और वो दो दो तीन चीजें थी जिसमें जिसमें हमने जो है वो कॉम्पिटिटिव प्लान बना करके बीडिंग की और उसके बाद हमने इसको हासिल किया है। और जब बीडिंग एक बार हो चुकी है, आपको अलॉटमेंट हो चुकी है, उसके बाद आप कंडीशन चेंज करने वाले बात कह रहे हैं, इसका कोई सिर पैर नहीं है। और दूसरी बात, ये प्रोजेक्ट केंद्र सरकार ने दिया है, प्रदेश सरकार अपनी कंडीशंस इस पर थोप नहीं सकती है। जिन टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ ये अलॉटमेंट हुई है इस बल्क ड्रग फार्मा पार्क की, उनको प्रदेश सरकार अब बदल नहीं सकती है, उनको डिक्टेट नहीं कर सकती है। मुझे मालूम नहीं कौन इनके लोग जो गाइड कर रहे हैं। ये सचमुच में बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, इतना बड़ा प्रोजेक्ट हमारे हिमाचल प्रदेश को मिला है, छोटे से प्रदेश, छोटे प्रदेश में एक ही हिमाचल प्रदेश है, तो उसमें ये मिला है। तो इसको लगाने के लिए मुझे लगता है कि वर्तमान सरकार में इच्छा शक्ति नहीं है, ना ही इस बात को लेकर के वो गंभीरता से विचार कर रहे हैं। इसका निश्चित रूप से नुकसान होगा। हमेशा ही स्टेट हायर साइड में डिमांड करती है और इसमें उन्होंने कोई गलत बात कुछ नहीं की है। हम भी जब होते थे हम भी हायर साइड में करते थे, लेकिन जितना हम मांगते थे उतना नहीं मिलता था, उससे कम मिलता था। सेंट्रल गवर्नमेंट के अपने नॉर्म्स है, नॉर्म्स के मुताबिक मिला है। लेकिन मैं तो प्रश्न पूछ रहा हूं मुख्यमंत्री जी से और कांग्रेस की सरकार से, जो पैसा मिला है केंद्र सरकार से, सरकार से एक बरसात के बाद दूसरी बरसात आ गई, तबाही होना शुरू हो गई है फिर से। क्या आपने उस पैसे का उपयोग किया? चाहे जो जो पात्र व्यक्ति था जिसका घर चला गया उसको राहत मिली है? अभी भी मेरे पास, आज भी मेरे पास डेलीगेशन आया था, कल भी मैं मंडी में था, वहां भी डेलीगेशन आया था। पिछली बरसात का नुकसान हुआ है, घर टूटे हैं, बगीचे टूटे हैं, पशुशाला टूटी हुई है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक उनको मदद नहीं मिली है। दूसरी बरसात शुरू हो गई, जो पैसा केंद्र ने दिया था वो पैसा गया कहां? ये बहुत बड़ा प्रश्न है, बहुत बड़ा घोटाला एक तरह का मेरा ये आरोप है वर्तमान कांग्रेस की सरकार के ऊपर। और।
जो शोर डाल रहे हैं कि जितना मांगा था उतना दिया नहीं, ये विषय मुझे लगता है कि अब कहना छोड़ देना चाहिए, बहुत हो लिया। लेकिन जो दिया है उसको पात्र व्यक्ति तक पहुंचाओ, ये आवश्यक है।